इस कहानी की शुरुआत में हम चांद पर एक बहुत बड़े ब्लाश को देखते हैं ब्लाश की वज़े से चांद का 70% इसा खत्म हो जाता है इसके बाद हमें जापानी मिलिटरी को दिखाये जाता है जो ओक्टोबस जैसे दिखने वाले एक क्रियाचर उखत्म करने के लिए अपने सॉल्जर को बेशती है लेकिन वह क्रियाचर उन सारे सॉल्जर उखत्म कर देता है यहां में पता चलता है कि उसी ओक्टोबस जैसे दिखने वाले क्रियाचर नहीं चांद पर वह ब्लाश किया था जिसके कान चांद का 70% इससा बरबाद हो चुका है इसके बाद हमे इसकुल एथरोटी क्लास थिरी नाम की एक अलग क्लास में ट्रांसर करती है ताकि वह अपना परफोर्मेस बाकी बच्चों से भी अच्छा कर सके वह क्लास इसकुल से कुछी दूरी पर थी और यहां हम उस क्लास को देख पाते हैं जहां उन सारे बच्चों को पढ़ाने के लिए ले जाया जाता है वार्रूम एक खंडर जैसा था यहां उसी ओक्टोपस जिसे दिखने वाले कि रेचर को देखते हैं जो दरहसल एक एलियन है और उसी ने चांद को बरबात किया था जो अगले साल प्रत्री को भी बरबात करने वाला है जिसका नाम कोरो सेंसे यहां यह एलियन बहुती तेज है जिसकी स्पीट को कोई मेश नहीं कर सकता इस दोरान टाडोमी उस एलियन पर बहुती तेजी से अटेक करने कोशिश करता है लेकिन कोरो सेंस किसी तरह से टाडोमी के भी इन अटेक से भज जाता है क्योंकि वा बहुती ज़्यादा तेज था इस उन्हें एक बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा इसी बीच को रोसेंस उन सभी बच्चों को बताता है कि अगर उन्होंने उससे एक साल के अंदर खत्म कर दिया तो वह इस प्रत्थी को बिल्कुल भी नुक्सान नहीं पहुचाएगा इस दोरान वह बताता है कि उसने जाप वेपनस ऑव ब्लेट्च दिये जाते हैं ताएकि वह उस एलियन को खत्म कर सके और उन वेपन्स से किसी इंसान को नहीं माँला जा सकता था वह वेपन्स सिफ और वस एलियन को खत्म करने के लिए बनाए गए थे जाने से पहले टार्डो मैं उन सभी बच्चों को बताता है कि अगर उन्होंने इस एलियन को खत्म कर दिया और प्रति को बचा लिया तो उन्हें सरकार की तरफ से 10 मिलियन यान मिलेंगे जिन पेसों से वो बच्चे अपने पेरों पर खड़े हो सकते हैं इस बीच कोरो सेंस उन से भी बच्चों को बताता है कि वह लोग उस पर जेसा चाहे वेसा टेक कर सकते हैं लेकिन उन पर प्लटवा नहीं करेगा इसके बाद हमें इरिना नाम की एक किलर को दिखाया जाता है जिसे कोरो सेंस को खड़ने के लिए उस स्कुल में रखा गया है लेकिन इस दोरान वह उस एलियन को खड़ने में नाकाम रहती है इस कारण उसे military of defense उसी स्कुल में English teacher का काम दे देती है ताकि वह उसी स्कुल में रहकर उन बच्चों की मत कर सके इसके बाद उस class का नाम ASAC Nation classroom रख दिया जाता है जहां वह सारे student कोरो सेंस को खड़ने के लिए training करेंगे सारे बच्चे कोरो सेंस फर उन बंदू को और चाको से हमला करने लगते हैं लेकिन कोई भी इस दोरान कोरो सेंस को खड़ने में काम्याब नहीं होता इसके बाद हम उसी class में एक लड़के को देख पाते हैं जिसका नाम नगीसा है जो इस movie का lead character है नगीसा एक बहुत ही जाला शर्मिला लड़का होता है लेकिन वह बहुत ही जल्दी सब को चीजे एजो कर लिया करता था इसी दोरान हम देखते हैं कि वह class में अपने नई teacher के सारे order को follow कर रहा है और उनकी सारी बातों को वह अपनी diary में note कर रहा है क्योंकि वह बहुत अच्छा student था जो सेलियन को खत्म करने के लिए एक बहुतर मुका ढूंड रहा होता है इसके बाद हम class के ही कुछ शरारती बच्चों को देखते हैं जो नगिसा का इस्तमाल करना चाहते थे ताए क्योंकि वह को खत्म कर सके इसके बाद और सारे बच्चे एक plan के तहट नगिसा को खत्म करने के लिए उसके पास बेशते हैं इस दोर नगिसा अपना assignment को रो सेंस क पास लेकर जाता है और नगीसा अपने हातों में चाकू लिए अपने उस टीचर की तरफ आगे बढ़ता है लेकिन कोरोसेंस उसके हातों में उस चाकू को देख लेता है और किसी तरह से वह उस चाकू को उससे छीन लेता है इस दौन नगीसा कोरोसेंस को गले लगा लेता है ताई कि वह उसे इस सरकत के लिए माफ कर दे लेकिन इसा नहीं था नगिसा को रोसेंस को उस चाकू से खत्म करने नहीं आया था बल्कि उसके पास प्लान भी मुझूद था और उसके पास एक बोम था जिसकी मदद से वह से खत्म करना चाहता था इससे पहले कि वह बम को रोसेंस वह देख लेता है लेकिन थोड़ी देर बाद वहां पर एक जोरदा ब्लाश्ट होता है जिसमें नगिसा गायलो जाता है और वहां मुझू सारे बच्चों को लगता है कि शायद उन्होंने को रोसेंस को खत्म कर दिया इस कान सभी लोग खुश हो जाते हैं लेक कि जब वहां पर उस ब्लाश का दूआ अड़ता है तो उन्हें पता चलता है कि को रोसेंस अभी मारा नहीं गया उन लोगों को को रोसेंस क्लास्रूम की छत पर दीखता है और और अब गुस्सें में लाल हो जाता है इस दोरान वो उन सभी स्टूडेंट को बताता है कि उन उन्हों ने इसके अलावा कोई भी और चीज इस्तमाल की तो यह उस कॉंटेट का उलंगन होगा यही बात को रोसेंस सभी बच्चों को बताता है इस जोरान को रोसेंस बताता है कि इस गलती के लिए वह उन सभी को माफ कर रहा है लेकिन आगे से अगर इस तरह की कोई सीली उन लोगों ने की और उसे दो कीसे मानने कोशिश झी तो यह उन सारे स्टूडेंट्ण की फेच मीली को खतमा कर देगा यह बात जानने के बाद सारे स्टूडेंट्न बुनी तरह से डर जाते हैं क्योंकि कोई पयोँती जादा गुसे में था उसका चेरा बिलकुल लाल रहा होता है इस दोरां फ़यिsす टूडेंट्स है िसको एक बड़े से जान में फसा लेते ताए कि वा उसको खत्म कर सके ईस टूडेंट्स है उसको जान में फसाने के बाद दमे कर्मा नाम के एक स्टूडेंट को दिखाया जाता है जिसे उसी क्लास 3E में ट्रांसर कर दिया गया है। से हाथ मिलाता है जैसे ही कोरोसेंस कर्मा से हाथ मिलाने लगता है एलियन के हाथों में धर्द होने लगता है इस दौरान कर्मा कोरोसेंस को बताता है कि उसके हाथों में कुछ ब्लेट्स लगी हुई है इस कार्ण उसे इतना धर्द हुआ यहां सारे स्टूडेंट सेरान होते हैं क्योंकि कर्मा एक एकला ही ऐसा स्टूडेंट था जिसने कोरोसेंस को अट किया था क्योंकि से पहले उस पर किये गए सारे अटेक पुरी तरह से सफल हुए थे लेकिन कर्मा जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट था अब वह उस क्ल उसे इसको खत्म कर सके और इस प्रती को बचाने में उन्लों की मत कर सके लेकिन हम देखते हैं कि करमा भी उससे खत्म करने में और भी सबी स्टुडेंट की तरह नाकामयाब होता है वह भी उसको खत्म नहीं कर पाता, निराशुकर करमा उस क्लास्रूम में बहारी बेठा मिलने वाले पेसे से कोई मतलब नहीं है तब ही वहां पर हम कोरोसेंस को देखते हैं जो उन दोनों की बाते सुन रहा होता है वह वहां आकर उन दोनों इस्टुडेंट्स को अउज़ो करता है इसके बाद कर्मा कोरोसेंस से बाते करने लगता है इस दोरान कर्मा कोरोसेंस से कि क्या वह भी आम टीचर की तरह एक बुरा टीचर है या उसे सच में अपने स्टुडेंट की फिक्र है इतना केकर करमा उसी पहाड़ी से नीचे कूछ जाता है क्यों है कि उसे यकीन था कि कोरो सेंस एक बहुत अच्छा टीचर है जो किसी भी हालत में अपने स्टुडेंट क के बारे में हमेशा ही अच्छा सोचा करता है उसे यकिन था कि कोरोसेंस उसे बचाने के लिए जुरूर आएगा इस दौरान करमा अपने हाथों में एक गन लेकर कुछता है ता कि जब कोरोसेंस उसे बचाने के लिए उसके पास आए तो उसे खत्म कर दे क्यों कि जब कोरोसे और इससे पहले कि कर्मा नीचे गीरता वह कर्मा को इसी जास से बचा लेता है और यहां में पता चलता है कि वह एलियन एक बहुत युछ-बएंट की बहुत परवा है लेकिन उसे अब नीभी उतनी परवा है JETनी एससे इस्टूडेंट की है इसके बाद हमें जापानी मिलिट्रेट को दिखाया जाता है जहां में पता चलता है कि उसे एलियन दौरा चांद पर किये गए अटेक को अब दो मैंने से जादा हो चुके है इसकारण पुरी दुनिया के देश जापान को लेकर बहुत गुस्से में है क क्योंकि वह बहुत ही खतरनाक है दुनिया बर के देशों ने मिसाइल जापान की तरह बेजने के लिए इस टेंड बोई पर रखी हुई है जिनको भी कोरो सेंस ने कंडूल करके रखा हुआ है इस बात की जानकरी जापान को भी बहुत अच्छे से थी और यही कारण था कि लोग उस एलियन को बिना उसकी मरजी के खत्म नहीं कर सकते थे इस दौरान हम टाडूमी को देख पाते हैं जो अपने सीनियर अधिकारी को बताता है कि उन्हें एक एलियन को खत्म करने के लिए एक नया स्टुडेंट चाहिए क्योंकि जो स्टुडेंट भी उस क्लास 3 में वहाँ उस एलियन को खत्म करने में पुरी तरह से ना काम हो रहे हैं इसकर उन्हें एक इसा स्टुडेंट चाहिए जो उसको खत्म करने में उन सारी स्टुडेंट की मत कर सके इसके basic को दिखाया जाता है जहां वह अपने सारे स्टूडेंट को पढ़ा रहा होता है तब यह वहाँ पर रिस्टू नाम के एक AI रोबोट को देख पाते हैं जिसे उस एलियन को खत्म करने के लिए वहाँ पर भेजा गया है रिस्टू के अंदर बहुत सारे इसे हत्यार मौजूद थे जो बहुत ही मोडरन हत्यार थे जिनकी मदद से वह असानी से कोरोसेंस को खत्म कर सकती थी अब एलियन जब उस क्लास में पढ़ा रहा होता है तो रिस्टू कोरोसेंस को अपने उस शिच्टब में लोकर लेती है और उस पर आंदादून गोल्या चलाने लगती है लेकिन कोरोसेंस भी बहुत तेज था वह रिस्टू के उन सारे अटेक से अपने आपको किसी तरह से बचाता है लेकिन इस दौरान उस क्लास में मौजूद सारे बच्चे भी रिस्टू के उस अटेक से बाल बाल बसते हैं वो सारे बच्चे अपनी अपनी टेवल के नीचे छिप जाते हैं उन सारे बच्चों को रिस्टू के उपर बहुत गुसा आता है क्योंकि इस अमले के दोरान उन दोनों की जान को खत्रा था इसके बाद उस सारे स्टूडेंट रिसू को जंजीरों से बांद कर वहीं केद कर देते हैं ताकि वह दोबारा कोरो सेंस को खत्म करने के लिए उन स्टूडेंट की जान को खत्रे में ना डाले इधर कोरो सेंस जो उस हमले से बच चुक वह रिस्सू के पास आता है जो रिस्सू को बताता है कि उसके अंदर का गुस्सा उसे जीतने नहीं देगा क्योंकि वह सिप गुस्से में उसके ओपर अटेक कर रही है अगर वह अपना दिमाग यूज़ करके उन सारे स्टुडेंट के साथ एक मैनूल प्लान बना है जिससे क का ही एप है जिसने उसे उन सारे स्टुडेंट के मोबाइल में एड़ कर दिया था वह चाहती थी कि सारे स्टुडेंट उससे कनेक्टेड रहें और वह सभी लोग मिलकर को खत्म करने में रिस्सू की मलत करें इसके बाद हम इटोना नाम के एक छोटे से लड़के को देखत का था जिसके साथ उसका ट्रेनर भी मोजूद होता है वह सब भी स्टुडेंट को बताता है कि वह कोरो सेंस का सगा भाई है और वह उससे जहां तागतवर है जो कोरो सेंस को एक ही जटके में खत्म कर सकता है या मिटोना की बोडी से निकलते हुए कुछ टेंडिकल्स को दे उससे ज्यादा बेतर बताता है इस दोरान वह कोरो सेंस को चैलेंज करता है और उससे फाइट करने के लिए आगे आता है वहां मुझूद इटोना का ट्रेनर सबीको बताता है कि टोना की स्पीड कोरो सेंस से भी ज्यादा तेज है अब यह बात सुनकर कोरो सेंस को बहुत गुसा आ जाता है लेकिन उसे भी कहीं न कहीं लग रहा था कि टोना उसका कोई रिलेटिव है लेकिन अब वह बहुत गुसे में था क्योंकि टोना बार बार उससे बेतर अपने आपको बता रहा था इस कान वो उससे लड़ने लगता है वो इटोना को छोटा बच्चा समझ कर अंडरिस्टेमेट कर देता है इस वायट के दोरान इटोना को रोसेंस के उपर बारी पढ़ने लगता है लेकिन अब को रोसेंस बहुत ज्यादा गुस्सें में आ जाता है जो उसे एक ही जटके में वहां से दूर इसकुल से बाहर फिक देता है और इस तरह से इटोना भी उस एलियन को खत्म करने में बिल्कुली नाकाम्याव होता है इस कान उसका ट्रेनर उसे वहां से लेकर चला जाता है इदर हम सारे स्टूडेंट्स को देखते हैं जो अपने कोरोसेंस टीचर की इस जीत को देखकर बहुत ज़्यादा खुश है या हम देख पाते हैं कि कोरो सेंस को देखकर बहुत खुश थे इसके बाद हमें उसी स्कुल में एक दूसरे सोलजर को दिखाया जाता है जिसका नाम अकीरा है जो टार्डोमी के बदले वहां पर उन बच्चों को उस एलियन को खत्म करने के लिए ट्रेनिंग देने आया हुआ था जो बहुत ज़्याद इस दौरान हम एक लड़की को देख पाते हैं जो उसी ट्रेनिंग का हिसा थी जो उस ट्रेनिंग को करते करते बुरी तरह से ठक चुकी थी इस कान फकीरा अपनी उस स्टूडेंट को धमकाने लगता है और उससे बताता है कि वह बहुत ज़्यादा कमजोर है जो उस एलियन स्टूडेंट्स में भी उससे कंट्डोल कर लिया तो वह यहां से इस ट्रेनिंग को छोड़ कर चला जाएगा टाडो मी को अपने उस सारे पर यकीन था कि वह किसी तरह एकिरागों क्रेंगे इस कारणड वह उसके उस चेलेंज को एक सेट कर लेता है इसके बाद हम नगीसा को देख पाते हैं जो अकिरा को कंडूल करने के लिए उसकी तरह वागे बढ़ता है क्योंकि नगीसा ही एक इसा बंदा था जो देखने में बहुत ही ज़्यादा कमजोर था लेकिन अंदर से बहुत इंटेलिजेंट था जो किसी भी हाल में अपने सामने वाले अपोनेंट को करा सकता था यही कारण था कि टाडूमी ने अकिरा को कंडूल करने के लिए उसको चुना था नगीसा अकिरा को कंडूल करने के लिए आगे बढ़ता है वो उसके सामने पहुंचने पर एक प्यारी सी स्माइल देखकर अकिरा को डिश्टेट करता है और मौका देखकर अकिर के ओपर चाकुडा देता है जिसका अकीरा उसके कंट्रोल में आ जाता है इसके बाद डिल के मुताबिक अकीरा को वाँ से जाना पड़ता है ऐसे ही कई दिन गुजरते हैं और कोरो सेंस उन सभी स्टुडेंट को पढ़ा रहा होता है लेकिन एक दिन बारिश होने के कारण कोर सेंस उन सारे स्टुडेंट को बताता है कि अगर वह सभी लोग आने वाले फाइनल एक्जाम में फ़र्ष्ट डिविजन रेंग आसिल करेंगे तो वह उन्हें खुद को खत्म करने का मौका देगा और जो भी फष्ट डिविजन आसिल करेगा वह उन्हें उन्हें खतरनाक टेंडिकल्स को काटने का मौका देगा ताकि वह कमजोर पढ़ जाएं और वह स्टुडेंट उसको बड़ी आसानी से खत्म कर दे और इस तरह से सारे बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वह लोग आसानी से फस्ट डिविजन आसिल कर लेंगे और उस एलियन के उनका तनाथ टेंडिकल्स को खतम करके उस एलियन को कमजोर कर देंगे और उससे आसानी से मार देंगे वो उस प्रती को भी बचा कर 12 बिलियन यान भी जी जाएंगे इसी तरह से और कुछ दिन गुजरते हैं और सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे से को उनका रिजट बताता है इस दोरान कोरो सेंस बताता है कि सिक्स श्टूडेंट ने फर्स्ट डीजन असिल किया है जिने उसके टेंटिकल काटने का मौका दिया जाएगा इसके बाद उस एलियन को सभी बच्चे एक जगे बांध कर उसके टेंटिकल पर टेक्ट करने के लगते हैं लेकिन तबी वहां पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है जिससे वहां मुझू सारे स्टुडेंट्स ब्योशो कर वहीं घिर जाते हैं तबी वह लोग नोटिस करते हैं कि कोरोसें से ट्रांसपेरेंट बोल के अंदर जा चुका है और उसका साइज भी बहुत चोट हो चुका है उन्हें कुछ भी समझ नहीं आता इसके बादम वहां पर अकिरा को दोबारा धेख पाते हैं जो उन इस्टुडेंट्स और टाडो में से बदला लेने के लिए वहां आ चुका था जहां जाकर वह सभी को बताता है कि टोना भी उसका इसाती है जो कोरोसेंस को ख उन सभी स्टुडेंट्स को बताता है कि उनके ब्योंश होने में भी उसी का हाँ थे क्योंकि उसने उनके पानी में एक इसा वाइरस मिला दिया था जिसकी मदद से वहां धीरे-धीरे कमजोर पढ़ने लगे हैं और वहां तीन ही दिनों में अपनी जान खो देंगे और अग किरा और इटोना से मुकाबला करना होगा क्योंकि उन्हीं लोगों के पास उस वाइरस का इंटी डियोड है सारे स्टुडेंट्स वहीं पर ब्योंश पड़े हुए थे नागिसा और करमा ही दो ऐसे स्टुडेंट्स थे जो अब उन लोगों से लड़ने के लिए वहां बारिश होती है जिस कारनी टोना भी कोरोसेंस की तरह ही कमजोर पढ़ने लगता है इसी बात का फाइदा उटा कर नई किसा उसके सारे टेंटी का स्कार देता है जिससे भी वह बहुत ज़्यादा कमजोर हो जाता है इसके बाद वह लोग उस टावर से नीचे आते हैं जहां दो उन 17 बच्चों को एंटीडोर दे देगा जिससे उनकी जान बस सकती थी लेकिन तब भी हम वहाँ पर उस स्कुल के सारे स्टुडेंट्स को देख पाते हैं जो वहाँ आकर अकिरा को बताते हैं कि उन्हें उस वाइरस के एंटीडोर के ज़रत बिल्कुल भी नहीं है क्य इसके बाद वहाँ पर जापानी आर्मी आ जाती है जो सारे बच्चों को लेकर अपने साथ चली जाती है जोनों ने कोरो सेंस को लगबख खत्म कर दिया था जो अब एक बोल के अंदर के था जापानी आर्मी के कुछ अदिकारी सारे इस्टुडेंट्स को दन्यवात कहते ह क्योंकि उन्हीं के कारण प्रत्वी अप पूरी तरह से सेव थी इसके बाद जापानी आर्मी सभी स्टुडेंट्स को बताती है कि जो बचा हुआ उस एलियन का हिसा उन्हीं लोग के पास रहेगा इसके बाद कोरो सेंस को एक चेंबर में डाल दिया जाता है जिसके अंदर बहुत सारे बोस मजू थे जिसकी मदर से वह उसे खत्म करने वाले थे लेकिन इससे पहले कोरो सेंस उन सारे को बताता है कि वह बहुत ज्यादा खुश नसीब है कि वह अपने स्टूडेंट्स के आतों मारा गया और वह जानता है कि उसके सारे स्टूडेंट्स सभी लोगों से बहुत बेतर है जो अपनी इस जिंदगी में कुछ ना कुछ अच्छा असिल जरूर करेंगे यह सुनने के बाद वहां मोजू सारे स्टूडेंट्स एमोशनल हो जाते हैं उन्हें लगता है कि उन्होंने कोरो सेंस को जापानी आर्मी के वाले करके और उससे खदम करने में उनकी मत करके बहुत बड़ी गलती की है क्योंकि वह एक बहुत अच्छा टीचर था लेकिन अपने उस टीचर के जाने के बाद बहुत ज़्यादा दुखी है वो सारे बच्चे फूट फूट कर रोने लगते हैं इस दोरान हम नगीसा को देखते हैं जिससे सबसे ज़्यादा कोरो सेंस के मरने का दुख था तबी जब वो रो रहा था वहां बर कोरो सेंस का एक हाथ पीचे से आता है जो से आसु पहुशने के लिए एक रुमाल देता है जिसे देखकर वहां मुझूद उसके सारे स्टुडेंट बहुत खुश हो जाते हैं इसके बाद जापानी आलमी डिसाइड करती है कि कोरो सेंस को कदम नहीं किया जा सकता इस कारण उसे एक बार फिर से ख्लास 3 का टीचर बना देते है और वहां पर वही सारे बच्चे पढ़ने लगते हैं जो उस टीचर के बहुत ज़्था करीब आ चुके थे इसके बाद हम उसी चोटे से बच्चे इटोना को भी देख पाते हैं जो आनने के बाद अब उस टीचर का स्टुडेंट बनने के लिए और उससे पढ़ने के लिए वहां चुका था और इसी के साथ इस मुवी की हैपी एंडिंग हो जाती है गाइस अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले थैंक्स रोजिंग